हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ हैं। कल रात एक बजे के आसपास SSC CHSL 2024 का notification जारी किया गया। एसएससी थोड़ा लेट हो गया notification जारी करने में, लेकिन आपको एग्जाम डेट्स ऑलरेडी पता थी, तो आप लोगों की तैयारी अच्छे से चली रही होगी। इस video में सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे कि क्रूशियल डेट्स क्या हैं, कब से कब तक आप फॉर्म भर सकते हैं, क्या क्या फॉर्म भरते टाइम आपको सावधानी बरतनी चाहिए, सैलरी क्या होगी। इस बार वैकेंसीज बहुत अच्छी हैं, 3712 Vacancies हैं। इवन C G L, C H S L 2022 में भी इतनी वैकेंसीज नहीं थी, पिछले साल तो सिर्फ 1200 वैकेंसीज थी, कहीं ज़्यादा वैकेंसीज देखने को मिल रही है। और ये वाला ईयर 2024 गवर्नमेंट जॉब एस्पिरेंट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। 2022 में बहुत अच्छी वैकेंसीज हर डिपार्टमेंट में थी, आपने देखा होगा सीपीओ में 2022 में बहुत अच्छी वैकेंसीज थी, 23 में काफ़ी कम हो गई। सेम सीजीएल में, सीएचएसएल में भी यही हुआ, लेकिन सीपीओ का notification आया, उसमें भी हमने बम्पर वैकेंसीज देखी 2022 जैसी। सीएचएसएल में 2022 से भी ज़्यादा वैकेंसीज हमें देखने को मिल रही है। सीजीएल में भी मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि 10,000 प्लस वैकेंसी जाने वाली है, ठीक है। तो मिनिमम इतना मेरे को लग रहा है। आप लोग अपनी तैयारी में जान लगा दीजिए, आपको एग्जाम डेट्स पता है कब कब एग्जाम आपका हो सकता है, फुल डेडिकेशन के साथ अपनी तैयारी कीजिए। सारी डिटेल्स सीएचएसएल के बारे में इस video में जान लेंगे, previous year cutoff क्या थी, चैप्टर वाइज weightage क्या रहती है, सारी चीज़ें। और इस video पे अगर 10,000 से ज़्यादा लाइक्स आते हैं तो मैं सीएचएसएल की चैप्टर वाइज पीडीएफ जो हम अलग से पेड यूजर्स के लिए बनाते हैं वो भी आप लोगों के लिए फ्री टेलीग्राम पे डाल दूंगा, ठीक है। तो चलते हैं आगे, सारी चीज़ों को समझते हुए चलते हैं। Notification आपका 8 ऑलरेडी निकल ही चुकी थी, इन्होंने क्या रखा है 8 से 8 तारीख को शायद ही कोई फॉर्म फिल कर पाया होगा, तो आप 9 से मान के चलिए आप 7 मई तक फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। लास्ट डेट 7 मई है, पेमेंट आप 8 मई तक कर पाएंगे। फॉर्म भरते टाइम अगर आपको कोई भी गलती हो गई तो एक करेक्शन विंडो है जो कि 10 मई से 11 मई को खुलेगी, उस टाइम पे आप करेक्ट कर पाएंगे, कुछ चार्जेस उसके एक्स्ट्रा कटेंगे, ठीक है। टीयर 1 एग्जामिनेशन आपको जुलाई में होने वाला है, इसकी डेट्स एसएससी ने ऑलरेडी दी थी, अभी कल ही notification आया था। तो first, second, third, fourth, fifth, eighth, ninth, tenth, eleventh and twelfth जुलाई में आपका सीएचएसएल का पेपर होगा। टीयर 1 एग्जाम की डेट पता चल गई, सब्जेक्ट्स आपको सारी चीजें पता है, तो तैयारी करते रहिए। चलिए आगे बढ़ता हूं मैं, ठीक है। इसमें आपके पास सीएचएसएल में जनरली एक तो आपकी पोस्ट होगी Lower divisional clerk, maximum vacancy जिसकी की होती है ये आपकी 1900 ग्रेड पे की जॉब होती है LDC की, ठीक है। इसके अंदर सैलरी स्ट्रक्चर अभी बात करूंगा। इसके बाद आपकी एक पोस्ट होती है Data Entry Operator की, जो कि लेवल 4 की पोस्ट होती है 2400 ग्रेड पे की, और एक और Data Entry Operator की ही पोस्ट होती है, ये भी लेवल 4 की होती है, ठीक। तो दो तरह की पोस्ट बेसिकली मान के चलिए 1900 ग्रेड पे एंड 2400 ग्रेड पे। तो LDC की जो जॉब होती है उसमें आपकी जो आज के टाइम पे ग्रोस सैलरी है एक्स सिटी के अंदर वो 42,000 समथिंग है, ठीक है। और मिनिमम जो सैलरी जाएगी वो जेड सिटी में जाएगी, वो 37,000 समथिंग जाएगी। और Data Entry Operator की एक्स सिटी के अंदर ग्रॉस सैलरी है 56,655 और जेड सिटी के अंदर 48,855। तो आपकी जो सैलरी की रेंज है अगर मैं देखूं तो 37,000 मिनिमम और 56,000 मैक्सिमम प्रेजेंट के टाइम पर अगर आप आज ज्वाइन करते हैं। लेकिन जब आपकी ज्वाइनिंग आएगी तो इसमें डीए एडवांस अलाउंस आपका और बढ़ जाएगा, तो सैलरी आपको इससे ज्यादा ही मिलने वाली है, ठीक है। और सैलरी स्ट्रक्चर कैसे गवर्नमेंट एम्प्लॉइज को होता है वो अलग से video में बता रखा है, वहां से आप और अच्छे से समझ सकते हैं। फॉर्म भरने के लिए आपको S S C dot G O V dot in जो एसएससी की नई वेबसाइट है इस पे जाके भरना पड़ेगा। एक अलग से video में सारी चीजें बता रखी है। इस बार vacancies 3712 है हमारे पास। 2023 के अंदर सिर्फ 1211 वैकेंसीज थी और chsl 2022 के अंदर हमारे पास 3242 वैकेंसीज थी। तो ये वैकेंसीज का नंबर अपने आप में बहुत अच्छा है, ठीक है। अपनी तैयारी अच्छे से करिए, हो सकता है इन फ्यूचर कुछ वैकेंसीज इनमें से डिक्रीज भी हो जाए, ठीक है, थोड़ी बहुत बढ़ भी सकते हैं, डिक्रीज होने के चांसेस थोड़े से ज्यादा रहते हैं। तो आप 3500 3400 वैकेंसीज के अनुमान लगा के अपनी तैयारी को अच्छे तरीके से करिए, ठीक है। अगर हम आगे बढ़ते हैं तो जो आपकी एज देखी जाएगी वो 1 अगस्त 2024 से देखी जाएगी, ठीक है। तो 18 से 27 साल एज लिमिट है। तो आपका जो जन्म होना चाहिए वो 2 अगस्त उन्नीस सौ सत्तानवे से पहले नहीं होना चाहिए और 1 अगस्त 2006 के बाद नहीं होना चाहिए। अपर एज लिमिट में रिलैक्सेशन भी मिलता है, जैसे एससी एसटी कैटेगरी को 5 साल का, ओबीसी कैटेगरी को 3 साल का, इस तरीके से। तो एससी एसटी वाले कितने साल तक एलिजिबल हो गए, आप 5 साल जोड़ देंगे तो 32 साल की एज तक एलिजिबल हो गए। ओबीसी वाले आपके 30 साल की एज तक एलिजिबल हो गए। इस तरीके से आपका रिलैक्सेशन चलता है, ठीक। आगे मैं बढ़ता हूं, जो क्रूशियल डेट है सर्टिफिकेट्स की वो 7/5 है, सॉरी, ठीक है। 7 मई तक आपके पास जो भी सर्टिफिकेट जिस भी कैटेगरी से आप अप्लाई करना चाहते हैं उसके सर्टिफिकेट्स हों, बेस्ट रहेगा, ठीक है। आपको कोई भी आगे तक दिक्कत नहीं आएगी, खासतौर पर ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए। ईडब्ल्यूएस के लिए इन्होंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो आपका ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट होगा वो फाइनेंशियल ईयर 2023-24 जो कि अभी 31 मार्च को खत्म हुआ है उसके इनकम के बेसिस पे जो नया सर्टिफिकेट बनेगा 1 अप्रैल के बाद से जो फाइनेंशियल ईयर 2024-25 के लिए सुटेबल होगा उसके बेसिस पे आपका ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट चलेगा। तो जल्द से जल्द आप ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई कर दीजिए। कोशिश कीजिए जो लास्ट डेट है फॉर्म भरने की, इससे पहले अपना ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट बनवा लीजिए, तो ही आप ईडब्ल्यूएस से अप्लाई कीजिए, ठीक है। वैसे तो यहाँ पे फाइनेंशियल ईयर का माना जाएगा ये लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पे ये भी लिखा हुआ है कि जो पर्सन इन कैटेगरी से अप्लाई करता है क्रूशियल डेट से पहले उनके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, और वो डेट क्या है हमारे पास 7 मई। तो कोई दिक्कत ना हो, अगर आपको 100% सिक्योर रहना है तो इस पर्टिकुलर डेट से पहले सारे सर्टिफिकेट्स अपने बनवा लें तो बेस्ट रहेगा, ठीक है। ये रिकमेंडेशन है। बाकी notification अपने हिसाब से खुद से पढ़िए और समझिए, क्योंकि अभी जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो एसएससी नहीं करता आता है, यूजर डिपार्टमेंट कराता है, तो वो अपने हिसाब से चीजों को एज्यूम करके आपको दिक्कत कर सकते हैं, ठीक है। पहले एसएससी कराता था, आपने डब्ल्यू से भर भी दिया, आप नहीं भी प्रूव कर पाए डब्ल्यू सर्टिफिकेट से हो तो आपको यूआर में डाल दिया जाता था जहां, लेकिन अब एसएससी नहीं कराता, यूजर डिपार्टमेंट्स कराते हैं। तो अगर आपने किसी पर्टिकुलर कैटेगरी से फॉर्म भरा और आप प्रूव नहीं कर पाए कि आप उस कैटेगरी से थे तो आपको निकाल दिया जाता है, जॉब नहीं दी जाती, ठीक है, वो सीट खराब हो जाती है। अगर मैं बात करता हूं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो देखो 12th पास तो मैंडेटरी है, ठीक है। जो LDC की पोस्ट है जिसकी मैक्सिमम वैकेंसीज आपको देखने को मिलेगी, उसके अंदर हमारे पास सिर्फ 12th पास मांगा गया है, चाहे आप साइंस से हो, कॉमर्स से हो, चाहे आर्ट्स से हो, कुछ फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। और जो आपका रिजल्ट है वो 1 अगस्त 2024 से पहले आ जाना चाहिए, अगर नहीं आया तो आप एलिजिबल नहीं रहेंगे। दूसरी चीज ये हो गई, अगर आप Data Entry Operator के लिए अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, तो उसके लिए आपको 12th स्टैंडर्ड होना चाहिए, लेकिन साइंस स्ट्रीम से जरूरी है और उसमें मैथ्स भी एक सब्जेक्ट आपका रहना चाहिए, साइंस विद मैथ्स 12th में, तो आप एलिजिबल रहेंगे। चलो मैं आगे बढ़ता हूं। अब अप्लाई करने के लिए मैंने बताया ssc.gov.in पे जाना है, ठीक है। ssc.nic.in वाला रजिस्ट्रेशन आपका काम नहीं करेगा। कैसे रजिस्ट्रेशन करना है वो मैंने इस video में बता रखा है, फॉर्म कैसे फिल आउट करना है वो भी आपको इसमें समझ आ जाएगा। सिलेक्शन पोस्ट के लिए बताया था, CHSL के लिए भी सेम प्रोसेस आपको फॉलो करना होगा। तो ये video देख लेना अगर अब तक नई वेबसाइट पर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया, पुराने वाला रजिस्ट्रेशन आपका मान्य नहीं होगा जो ssc.nic.in वेबसाइट थी उस पर। अगर मैं बात करता हूं यहाँ पे फोटो, जो सिग्नेचर होगा, सिग्नेचर का डायमेंशन ये होगा कि आपकी विड्थ 4 सेंटीमीटर और हाइट 2 सेंटीमीटर होगी। फोटोग्राफ आपकी लाइव कैप्चर की जाएगी, वो video देख लोगे सब समझ में आ जाएगा। तो आगे बढ़ता हूँ। फॉर्म की फीस 100 रुपए है। वुमेन कैंडिडेट्स, अगर आप वुमेन कैंडिडेट हैं तो फॉर्म फ्री रहेगा। SC ST person with disability ex serviceman है तो भी फॉर्म आपके लिए फ्री रहेगा। आगे बढ़ते हैं, करेक्शन विंडो के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बताया है। जब आप फॉर्म फिल करेंगे तो आपसे 3 चॉइसेस पूछी जाएंगी कि कहां कहां आपको एग्जाम देना है। ऑल ओवर इंडिया की सिटीज वहां पे मिलेगी, तो 3 सिटी कोई भी अपनी पसंद की आप सिलेक्ट कर सकते हैं। चांसेस है उनमें से एक सिटी मिल जाएगी आपको एग्जामिनेशन के लिए, ठीक है। एग्जाम की स्कीम सिंपल है, टीयर 1 एग्जामिनेशन होगा जिसमें maths, English, GK and reasoning पूछा जाएगा। ये क्वालिफाइंग पेपर होता है, इसे क्वालिफाई कर गए लगभग वैकेंसीज के 9 से 10 गुना आज के टाइम पे जो ट्रेंड चल रहा है इतने क्वालिफाई करते हैं, तो आपके पास 3700 वैकेंसीज है, तो 35,000 से 40,000 के बीच में आस, के आसपास मान के चलिए कैंडिडेट टीयर 1 को क्वालिफाई करेंगे। जो क्वालिफाई कर जाएंगे उसके 3 महीने के बाद आपका लगभग टीयर 2 एग्जामिनेशन कंडक्ट कराया जाएगा, जिसमें मैथ्स, इंग्लिश, जीके, रीजनिंग, एक तो कंप्यूटर ऐड हो जाएगा जो कि क्वालिफाइंग इन नेचर होगा, और एक स्किल टेस्ट आपका ऐड हो जाएगा जिसमें आपकी टाइपिंग कराई जाएगी, ठीक है। पैटर्न सेम है, टीयर 1 और टीयर 2 की प्रिपरेशन लगभग सेम होती है मैथ्स, इंग्लिश, जीके, रीजनिंग की, कुछ एक्स्ट्रा टॉपिक्स टीयर 2 में पूछे जाते हैं, ठीक है, वो आपकी सारी तैयारी कराई जाती है। ये आपका जुलाई के स्टार्टिंग में है, ये आप मान के चलिए सितंबर एंड तक हो सकता है आपका टीयर 2 एग्जामिनेशन भी कंडक्ट करा दिया जाए, और उसके लगभग 1.5 से 2 महीने के अंदर आपको अपना फाइनल रिजल्ट भी मिल जाएगा। तो अक्टूबर नवंबर के आसपास आप मान के चलिए कि हो सकता है आपका सारा फाइनल रिजल्ट, सब कुछ प्रोसेस कंप्लीट हो जाए एग्जाम का, ठीक है। तो दिसंबर से आपकी ज्वाइनिंग आनी भी स्टार्ट हो जाए। तो प्रोसेस बहुत फास्ट हो गया एसएससी का। टीयर 1 का पैटर्न क्या है, English, GK, reasoning and general aware, maths and general awareness, ठीक है। तो अगर हम देखेंगे यहाँ पे तो टोटल 100 क्वेश्चंस आएंगे आपके चारों सेक्शन के मिला के।
हर क्वेश्चन, एक क्वेश्चन आपका दो नंबर का होगा, तो टोटल 25 25 25 25 क्वेश्चन चारों सेक्शन के, एक क्वेश्चन दो नंबर का, तो हर एक सेक्शन 50 50 नंबर का हो गया। 200 नंबर का आपका पेपर होगा, वन आवर दिया जाएगा पेपर को अटेम्प्ट करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे नॉलेज काफी नहीं रहेगी, आपको बहुत ज्यादा टेस्ट भी देने पड़ेंगे जिससे कि आपकी स्पीड भी नहीं रहे, क्योंकि आपको जो ये 100 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं ये सिर्फ 60 मिनट्स के अंदर अटेम्प्ट करने हैं। Timing play a very important role. उसके बाद नेगेटिव मार्किंग भी होती है, अगर आपने सही करा तो दो नंबर, नहीं अटेम्प्ट किया तो जीरो, अगर आपने गलत अटेम्प्ट कर दिया तो 0.5 मार्क्स आपके डिडक्ट भी हो गए। नॉर्मलाइजेशन होता है क्योंकि पिछली बार 40 शिफ्ट में एग्जाम हुआ था, इस बार भी मोस्ट प्रोबेबली 40 से 50 शिफ्ट में एग्जाम आपका कराया जाए, तो अलग-अलग शिफ्ट में बैलेंस बनाने के लिए नॉर्मलाइजेशन होगा जिससे कि किसी को अनड्यू एडवांटेज ना मिले। टोटल आपको 200 में से नंबर देखे जाएंगे, जीके में आपके कितने, मैथ्स में कितने, ये मैटर नहीं करता, टोटल ओवरऑल स्कोर आपका मैटर करेगा, कोई सेक्शनल कट ऑफ यहाँ पे नहीं होती है। चलूं क्या आगे, अब मैं टीयर वन का रिजल्ट आएगा, उसकी कट ऑफ देखने को मिलेगी। जैसे कि अगर मैं बात करता हूं 2023 की जो टीयर वन की कट ऑफ थी, आप कुछ इस तरीके से देख सकते हैं। उस टाइम पे हमारे पास 1700 इनिशियल वैकेंसीज दिखा रहा था, तो टीयर वन को क्वालिफाई करने वाले हमारे पास 17,635 के आसपास कैंडिडेट्स थे, जिसमें अनरिजर्व कैटेगरी की कट ऑफ गई थी हमारी 154 मार्क्स के आसपास। तो कट ऑफ अच्छी जाती है। इस बार भी आप 150 से कम एक्सपेक्ट मत करना, अगर पिछले साल जैसा लेवल आया 150 से ऊपर ही जाएगी, चाहे वैकेंसीज बढ़ गई हैं, लेकिन बहुत छोटे मार्क्स से मार्जिन पे ही हमारे कैंडिडेट्स जो लास्ट के होते हैं सारे के सारे आ जाते हैं। तो कम से कम 150 प्लस मार्क्स की आपको प्रिपरेशन लेके चलनी है अगर आप जनरल कैटेगरी से हैं। अगर आप देखेंगे ओबीसी कैटेगरी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी भी कट ऑफ इसके आसपास ही है, ज्यादा फर्क नहीं है, तो आपको कंप्लीट तैयारी ही करनी पड़ेगी, ठीक है। बाकी नॉर्मलाइजेशन कैसे हुआ था कि शिफ्ट में अगर Previous year paper दे रहे हैं, कितने मार्क्स लेके आ रहे हैं, तो आपके चांसेस क्लियर होने के, उसके लिए अलग से एक सेपरेट video भी बनाऊंगा। ये Previous year की टीयर वन की कट ऑफ हो गई। मैंने कहा ये सिर्फ क्वालिफाइंग इन नेचर है, लेकिन जो आप पढ़ेंगे टीयर वन में वो टीयर टू में काम आने वाला खाली, तो आपको अच्छे से ही सारी चीजें पढ़नी है। चैप्टर वाइज weightage की बात करें, जैसे मैथ्स का जो syllabus है ये सारे के सारे चैप्टर्स आपके टीयर वन में पूछे जाएंगे। पिछली बार 40 शिफ्ट में पेपर हुआ था तो टोटल इतने इतने क्वेश्चन हर एक टॉपिक से थे, तो एक ओवर टोटल क्वेश्चंस और पर शिफ्ट कितने कितने क्वेश्चंस थे वो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। तो weightage आप देख ही पाएंगे यहाँ पे किस किस टॉपिक से कितने कितने क्वेश्चंस CHSL examination में बने थे। ऐसे ही अगर मैं बात करता हूँ, ये जीके सेक्शन का हो गया, किस टॉपिक से कितने कितने क्वेश्चंस बने। उसके बाद आपका यहाँ पे रीजनिंग सेक्शन हो गया और उसके बाद आपका यहाँ पे इंग्लिश सेक्शन हो गया, ठीक है। syllabus अच्छे से समझ में आ गया। आपको समझना है कि आपकी प्रेजेंट तैयारी का लेवल कैसा है, ठीक है, किस तरह का पेपर होता है CHSL का। कुछ नहीं करना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, RBE की वेबसाइट पे जाओ, हमारी वेबसाइट पे जाओ, सारे पेपर्स पिछले साल 40 शिफ्ट में हुआ था, सारे के सारे मैंने डाले हुए हैं। आप फुल लेंथ टेस्ट दे सकते हो, आप सेक्शनल टेस्ट देना चाहो सेक्शनल टेस्ट भी वहां पे जाके दे सकते हो। स्टार्टिंग की 9 से 10 शिफ्ट का सोल्यूशन भी डाला हुआ है हमने। अच्छे तरीके से आपको अपना प्रेजेंट का लेवल समझ में आ जाएगा, आपकी प्रिपरेशन अभी किस लेवल पे ये समझ में आ जाएगा, उस हिसाब से आप अपनी आगे प्रिपरेशन कर सकते हैं। एग्जाम कैसा पूछा जाता है वो भी पता चल जाएगा। पीडीएफ चाहिए सारी टेलीग्राम चैनल पे मैंने दोबारा से डाल दी है। आज आप RBE का टेलीग्राम चैनल At the rate R B underscore S search करोगे टेलीग्राम पे जाके तो वो दिख जाएगा, वहाँ पे ये पीडीएफ देख सकते हो। ये सब्जेक्ट वाइज पीडीएफ है और आपके ओवरऑल पीडीएफ अवेलेबल है। चैप्टर वाइज पीडीएफ के लिए मैंने आपको एक टारगेट स्टार्टिंग में बताया था टेन थाउजेंड लाइक्स का, वो होते ही आपको चैप्टर वाइज पीडीएफ भी डाल दी जाएँगी। आगे मैं बढ़ता हूँ तो ये सारे टेस्ट के बारे में होगा। कंप्लीट तैयारी के लिए तो आप ऑफिसर बैच ज्वाइन कर ही सकते हैं, उसके बारे में डिटेल में बताऊँगा बाद में। लेकिन फिलहाल कुछ फ्री प्लेलिस्ट हैं जो हमारे यूट्यूब चैनल पे ही आपको मिल जाएगी, जो आपके लिए बहुत ज्यादा यूजफुल हो सकती है इन तीन महीने में अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो। ठीक है, तो आप इन प्लेलिस्ट की मदद से कर सकते हैं। आगे मैं बढ़ता हूँ, कंप्लीट कंप्यूटर सेक्शन करा रखा है, उसकी ई बुक भी अवेलेबल है। करंट अफेयर्स की अलग प्लेलिस्ट है, मैथ्स की, जीके, इंग्लिश, रीजनिंग सबकी प्लेलिस्ट, क्रैश कोर्सेज करवा रखे हैं। डिटेल कोर्सेज के लिए आपको पेड कोर्स देखना पड़ता है। अब मेन जो है जिसके मार्क्स जुड़ेंगे वो है टीयर टू एग्जामिनेशन। टीयर वन आपने क्वालिफाई कर लिया तो टीयर टू में क्या होगा, देखो इसे सेक्शंस में बांटा गया है। एक है आपका सेक्शन वन। सेक्शन वन में क्या होगा, आपको एक घंटा दिया जाएगा। उसमें क्या होगा, तीस क्वेश्चन आपके मैथ्स के आएँगे पहले, फिर तीस क्वेश्चन रीजनिंग के, टोटल सिक्सटी क्वेश्चन होंगे। ठीक है, एक क्वेश्चन तीन नंबर का होगा, नेगेटिव मार्किंग किसकी होगी यहाँ पे, माइनस वन की होगी। ठीक है, तो एक सौ अस्सी नंबर में से आपको स्कोर करना है, एक घंटा मिलेगा आपको इसके लिए कंबाइंड। एक घंटा खत्म होते ही आपका सेक्शन टू स्टार्ट हो जाएगा। उसमें आपका इंग्लिश का और जीके का टेस्ट होगा। इसमें 40 क्वेश्चन इंग्लिश के और 20 क्वेश्चन जीके के, तो 60 क्वेश्चन आएँगे। अगेन सेम चीज, गलत करने पे माइनस वन डिडक्ट होगा, सही करने पे तीन, ना अटेम्प्ट करने पे जीरो, एक सौ अस्सी का ये है। तो टोटल जो मेरिट बनेगी आपकी वो 180 प्लस 180 दैट इज 360 मार्क्स से बनेगी। इसमें क्योंकि सेक्शन वन अलग है, सेक्शन टू अलग है, तो नॉर्मलाइजेशन सेक्शन वन का अलग होता है, सेक्शन टू का अलग होता है। 360 में से मैक्सिमम स्कोर आपको लाना पड़ेगा सिलेक्शन के लिए। जो पिछली बार कट ऑफ गई थी वो 360 में से शायद जनरल कैटेगरी की 294 के आसपास गई थी, और इससे पहले 2022 में बात करूँ तो शायद उसमें 280 के आसपास कट ऑफ गई थी 360 मार्क्स में से। ठीक है, तो आपको काफी अच्छे मार्क्स टारगेट करने पड़ेंगे, क्योंकि जीके सेक्शन में काफी लोग कई बार फंस जाते हैं, लेकिन मैथ्स, इंग्लिश और रीजनिंग तो आपको बहुत अच्छे से अपनी कवर करनी है, और जीके भी अभी से लेके चलेंगे तो दिक्कत बाद में नहीं आएगी। फिर एक कंप्यूटर टेस्ट होता है जिसमें 15 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इसके लिए अलग से आपको 15 मिनट्स दिए जाते हैं। तीन नंबर का एक क्वेश्चन होता है 45। ये आपका क्या होता है कंप्यूटर सेक्शन, ये क्वालिफाइंग इन नेचर होता है। अब इसमें क्या है, इसमें फिक्स्ड कट ऑफ है कि आपको इससे ज्यादा लाने पड़ेंगे। जैसे अनरिजर्व कैटेगरी के लिए थर्टी परसेंट होता है, 45 का थर्टी परसेंट निकाल लेंगे तो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए आपको कितने लाने हैं, थर्टीन पॉइंट फाइव लाने हैं। ओबीसी कैटेगरी के लिए ट्वेंटी फाइव परसेंट होता है, तो ईडब्ल्यूएस के लिए भी ट्वेंटी फाइव परसेंट पे कट ऑफ निकलती है, तो इलेवन पॉइंट टू फाइव मिनिमम आपको लाने हैं। ठीक है, एससी एसटी कैटेगरी के लिए आपका ये ट्वेंटी परसेंट होता है, तो लगभग आपको कितने नंबर लाने हैं, नाइन नंबर लाने हैं आउट ऑफ फोर्टी फाइव। पिछली बार सीएचएसएल में कंप्यूटर का लेवल काफी अच्छा पूछ लिया था, तो इसे लाइटली मत लेना। टीयर वन के लिए भी, टीयर वन, टीयर वन में भी इवन कंप्यूटर के कई बार क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं सीएचएसएल में, तो टीयर वन से पहले अगर आपको टाइम मिले तो भी कंप्यूटर देख जाओगे तो आपको काफी बेनिफिट मिलेगा। बाकी टीयर टू में तो अच्छे तरीके से करके ही जाना है, एसएससी का कोई भरोसा नहीं है कि इस लेवल का पेपर बना दे। ठीक है, कंप्यूटर की फ्री प्लेलिस्ट आप लोगों के लिए डाली गई है, वो टीयर वन से पहले अगर आपके पास बाकी चीजें तैयार हो गई हैं तो वो दिख जाना।
अगर मैं आगे बात करता हूं तो टीयर वन हो गया, टीयर टू हो गया, जिसके मार्क्स जुड़ने बेसिकली जो ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर है वो हो गया। उसी दिन टीयर टू वाले दिन ये सारे काम होने वाले हैं, ये वाला, और साथ ही साथ आपका एक स्किल टेस्ट लिया जाएगा। स्किल टेस्ट अलग अलग तरीके से होता है। टीयर वन में भी मैक्सिमम वैकेंसी LDC की होती है, लेकिन कट ऑफ तीन निकलती है। LDC की अलग कट ऑफ निकलती है, Data Entry Operator की अलग कट ऑफ निकलती है। दो तरह की Data Entry Operator की पोस्ट है और एक आपकी LDC की पोस्ट है, तो तीन कट ऑफ टीयर वन में निकलेगी। जिस जिस लिस्ट में आपका नाम होगा उसी बेसिस पे आपका स्किल टेस्ट कराया जाएगा। स्किल टेस्ट की दो लैंग्वेज होती है, इंग्लिश और हिंदी, ठीक है। आप किसी भी लैंग्वेज में अपना स्किल टेस्ट मतलब टाइपिंग टेस्ट दे सकते हैं। अब वो भी किसके लिए, अगर आप LDC के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो दोनों लैंग्वेज का ऑप्शन है। DEO के लिए आपका सिर्फ एक ही लैंग्वेज का ऑप्शन होता है, वो अभी हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो स्किल टेस्ट क्या होता है, LDC के लिए आपका 10 मिनट का स्किल टेस्ट होता है, जिसमें 10 मिनट में आपको 1750 करेक्टर्स टाइप करने होते हैं इंग्लिश लैंग्वेज में, ठीक है। और हिंदी का भी क्राइटेरिया भी आपको बताऊंगा। ऐसी अगर मैं बात करता हूं, आ, अगर आप Data Entry Operator की पोस्ट के लिए स्किल टेस्ट देना है तो आपको 15 मिनट मिलेगी, और Data Entry Operator जो अलग अलग प्रोसेस में है वो अभी डिस्कस करेंगे, उसमें भी 15 मिनट मिलती है आपको। अब डिटेल में एक बार टाइपिंग देख लेते हैं, उसके बाद कट ऑफ पे बात करेंगे, टीयर टू की कट ऑफ क्या गई थी पिछले साल, ठीक है। तो यहाँ पे data entry operator grade A, एक तरीके का जो Data Entry Operator है उसमें क्या मिलेगा आपको, 15 मिनट्स मिलेंगी, जिसके अंदर आपको 3700 टू 4000 की डिप्रेशन टाइप करने पड़ेंगे। किस लैंग्वेज में, इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर। एक दूसरा Data Entry Operator की पोस्ट है, उसके अंदर आपको क्या करना है, उसको 15 मिनट्स के अंदर, इसके अंदर आपको 2000 टू 2200 की डिप्रेशन करने पड़ेंगे। तो ये वाला आसान होता है आपका, ये वाला थोड़ा सा मुश्किल होता है। चलूं आगे अब मैं, ठीक है। तो इसमें अच्छी टाइपिंग स्पीड चाहिए। जो मैक्सिमम एस्पिरेंट्स के लिए जॉब होती है वो ये होती है, क्योंकि इसी की वैकेंसी सैंतीस सौ में से 3500 प्लस वैकेंसी इसी की होगी, तो इसे अच्छे से समझ लो LDC और जेएसए में। तो हमारे पास यहाँ पे क्या है, आपको 35 वर्ड पर मिनट की टाइपिंग स्पीड चाहिए अगर आप इंग्लिश लैंग्वेज ऑप्ट कर रहे हैं तो। इसमें 35 एक वर्ड में 5 कैरेक्टर्स माने जाते हैं, तो मतलब 1750 की स्ट्रोक आपको की डिप्रेशन करने होंगे 15 मिनट्स के अंदर, सॉरी 10 मिनट्स के अंदर। तो अभी के लिए फिलहाल आप ये मान के चलिए, ठीक है, लगभग 35 वर्ड पर मिनट की आपको टाइपिंग स्पीड यहाँ पे दिखा रखा है। आपको प्रिपेयर करके जाना है 45 मिनट्स पर वर्ड पर मिनट की टाइपिंग स्पीड पे, तब जाके आप एग्जाम में कर पाएंगे 35। दूसरी चीज, स्क्रीन पे आपका टेक्स्ट आता है, उसे देख के आपको नीचे लिखना होता है, तो आसान होता है, मतलब टाइप करना होता है। लेकिन टाइपिंग अगर आपको अभी से आती है अच्छी बात है, नहीं आती है तो कुछ लोग टीयर वन के बाद सीखना स्टार्ट करते हैं तो भी कर पाते हैं, लेकिन टीयर टू एग्जाम का प्रेशर होता है तो थोड़ी दिक्कत आती है। अगर आपके बेसिक अच्छे हैं तो अभी से आप अगर आधा घंटा टाइपिंग के लिए निकाल पाए तो आपको टाइपिंग टेस्ट में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली फ्यूचर तक, ठीक है। आगे मैं बात करता हूं, अगर आप हिंदी में टाइपिंग करते हैं तो आपकी टाइपिंग स्पीड चाहिए होती है थर्टी वर्ड पर मिनट के हिसाब से, ठीक है। तो टेन आपके इसके अंदर भी कितना टाइम मिलेगा, इसके अंदर भी आपको टेन मिनट्स ही दिए जाएँगे। तो थर्टी इंटू में फाइव, फिफ्टीन हंड्रेड हिंदी में आपको टाइप करने पड़ेंगे वर्ड्स। चलो आगे बढ़ता हूं। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यूजर डिपार्टमेंट आपका कराएगा। अच्छा, टीयर टू की पिछले साल की हमारी क्या कट ऑफ गई थी, जैसे अनरिजर्व कैटेगरी की हमारी 293 मार्क्स गई थी, शायद मैंने पीछे 294 लिख दिया था। ओबीसी की 290, ईडब्ल्यूएस की भी 293 के आसपास कट ऑफ गई थी, एससी की 280 और एसटी कैटेगरी की आपकी 268 मार्क्स। पिछली बार मार्क्स का वेरिएशन आप देखेंगे बहुत ही मिनिमम था, ठीक है, क्योंकि वैकेंसीज कम थी, इस बार थोड़ी वैकेंसी ज्यादा है, तो कट ऑफ में वेरिएशन एक से दो नंबर का ईडब्ल्यूएस और यूआर में आपको देखने को मिल सकता है। तो बहुत ज्यादा मेजर वेरिएशन नहीं होता ईडब्ल्यूएस कैटेगरी और यूआर कैटेगरी की फाइनल कट ऑफ के अंदर, ठीक है। बट लेकिन कई बार डिपार्टमेंट चूज करने में आपको ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से मदद मिल जाती है अगर आप वो फुल फिल करते हैं। आगे मैं बात करता हूं, यहाँ पे ये सारी की सारी चीजें हो गई, तो कंप्लीट इंफॉर्मेशन आई होप आप सभी लोगों को मिल गई होगी। कोई भी क्वेरी है सीएचएसएल एग्जाम से रिलेटेड आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, हर क्वेरी का आपको रिप्लाई मिल जाएगा। कंप्लीट प्रिपरेशन करना चाहते हैं आप डिटेल्ड कोर्सेज के साथ, तो RBE का ऑफिसर बैच अवेलेबल है, जिसमें मैथ्स, इंग्लिश, जीके, रीजनिंग की complete preparation CGL, CHSL examination का टीयर टू लेवल तक ऑलरेडी करा रखी है। सारे रिकॉर्डेड वीडियोज आपको मिल जाएंगी, जिससे आप कम से कम टाइम में अपनी प्रिपरेशन कर पाएंगे। अगर आप स्टेट एग्जाम्स दे रहे हैं तो जहां पे हिंदी आती है तो वो भी कवर हो जाएगा। स्टेनोग्राफी का एग्जाम आपको देना है तो इसमें स्टेनोग्राफी की क्लासेस भी अवेलेबल है। टीयर वन, टीयर टू के मॉक टेस्ट भी अवेलेबल है आपकी प्रैक्टिस के लिए। तो एक जगह से आपकी कंप्लीट प्रिपरेशन यहाँ पे हो सकती है, ठीक है। बिगिनर एस्पिरेंट जो है उनके लिए थोड़ा सा ये दिक्कत रहेगी कि तीन महीने में अगर आप सोचें कि पूरी तैयारी हो जाएगी तो बहुत मुश्किल काम है, ठीक है। अगर आपको कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पहली बार ये वीडियो देख रहे हो तो शायद आपको हो सकता है अगले साल की प्रिपरेशन करनी पड़े। लेकिन जो लोग ऑलरेडी इस एग्जाम से जुड़े हुए हैं, जिनकी तैयारी काफी हद तक हो भी रखी है या फिर जिनका एप्टीट्यूड बहुत अच्छा है, तो वो इन तीन महीने में भी काफी मेहनत करके कंसाइज कंटेंट के साथ अपनी तैयारी को काफी अच्छे लेवल तक आप ले जा सकते हैं। तो अपना मोटिवेशन बनाए रखें, तैयारी करते रहिए। जो सीएचएसएल का पैटर्न है वही सीजीएल का होता है। सीएचएसएल के दो महीने बाद ही आपका सीजीएल का एग्जामिनेशन भी कंडक्ट होना है। तो जो आप तैयारी सीएचएसएल के लिए कर रहे हैं वही आपको सीजीएल में भी काफी ज्यादा मदद देने वाली है, ठीक है। सीजीएल में आपके हायर ग्रेड पे की पोस्ट होंगी। तो मैं यही कहता हूं हमेशा तैयारी करो, मन लगा के एक साल अपनी तैयारी को दो, उसके बाद सारे गवर्नमेंट जॉब की जितनी भी वैकेंसी ग्रुप बी और ग्रुप सी की आती है आप सारे क्वालिफाई कर सकते हैं। क्लासेस के साथ हम क्या करते हैं, आपका टाइम बचाने के लिए पीडीएफ भी स्पेस आपको दे देते हैं जिसमें क्वेश्चंस लिखा होता है, आपको सिर्फ सॉल्यूशन लिखना होता है, जिससे कि आपका नोट बनाने में काफी ज्यादा टाइम बच जाता है। अगर आप प्रिंट कराना चाहें, मैथ्स में हो गया, रीजनिंग में हो गया, जीके के अंदर हम आपको ई बुक्स ही दे देते हैं क्लास नोट्स की, जिससे कि जो क्लास में पढ़ाया गया अगर आपके पास ई बुक की फॉर्म में हो तो आपका नोट्स बनाने का सारा टाइम बच जाता है। आपको ई बुक्स रीड करनी होती है साथ साथ क्लास के, और उसने साथ साथ याद करना होता है।
तो कोशिश ये की जा रही है कि कम से कम टाइम में आपकी ज़्यादा से ज़्यादा प्रिपरेशन हो जाए। ऑफिसर बैच में सब कुछ इंक्लूडेड होता है, बाकी आप इंडिविजुअल अगर आपको लगता है किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट को अच्छे से प्रिपेयर करना है, जैसे मान लो आपको लगता है कि सिर्फ मैथ्स पढ़ना है, मैथ्स एंड रीजनिंग पढ़ना है, तो आप मेरा बैच मैथ्स का भी ले सकते हैं, जिसमें आपको सिक्स मंथ्स की वैलिडिटी ट्रिपल नाइन में और वन ईयर की वैलिडिटी वन टू नाइन नाइन में आप ये देख सकते हैं। इससे भी आपकी मैथ्स की और रीजनिंग की प्रिपरेशन हो जाएगी। अगर आपको सारे सब्जेक्ट्स का चाहिए तो ऑफिसर बैच इंडिविजुअल आपको खाली जीके पढ़नी है तो जीके का खाली कोर्स या बाकी चीजों का भी, इंग्लिश का खाली कोर्स, वो सारे अवेलेबल है। आप अपने हिसाब से जो भी आपको रिक्वायर्ड लगे आप तैयारी कर सकते हैं। जरूरी नहीं है कि आप पेड कोर्स से ही तैयारी करें, फ्री क्लासेस से भी आप देख सकते हैं। आपको जिस टीचर का पढ़ाया हुआ अच्छा लगता है आप उससे पढ़ सकते हैं। बस मैं ये कहूंगा कि अपने टाइम बिल्कुल भी वेस्ट ना कीजिए, क्योंकि 2024 मैंने आपको बहुत पहले ही शायद इस बारे में बताया था कि 2022 में अच्छी वैकेंसीज थी, 2023 में कम रही। अब 2022 में जिन लोगों ने ज्वाइन नहीं किया डिपार्टमेंट या फिर जॉब छोड़ के 23 में स्विच कर लिया किसी और जॉब में, तो वो सारी वैकेंसीज वैकेंट हो चुकी हैं। तो 2024 में आपको अच्छी वैकेंसीज मिलेंगी ही मिलेंगी। पोस्टल असिस्टेंट, सोर्टिंग असिस्टेंट की सीजीएल 2022 के अंदर 20,000 से ज़्यादा वैकेंसीज थी खाली एक पोस्ट डिपार्टमेंट में, और दो उसमें से बहुत सारे लोग लोगों ने तो ज्वाइन ही नहीं किया, बहुत सारे लोगों ने डिपार्टमेंट छोड़ दिया सीजीएल 2023 से या किसी और डिपार्टमेंट में स्विच हो गए। तो सीजीएल 2024 में अच्छी वैकेंसी जाने की उम्मीद है। सीजीएल 2024 के लिए अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो अभी से जुट जाइए। ऑफिसर बैच आप लोगों के लिए है, जिससे आप बहुत अच्छे तरीके से सीजीएल 2024 को टारगेट कर सकते हैं। Bye bye everyone, take care, have a nice day and जय हिंद।